नमस्कार दोस्तो मैं आपका दोस्त चोक्टर आशीश आपका मेरे आज के कारिक्रम में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो आज का हमार टोपिक है शिस्न का शिकुड जाना दोस्तो शिस्न का शिकुड जाना क्या है अगर आपका पैनिस अचानक से शिकुड गया है अचानक स कमी हो गई है एक महीने से पहले ठीक था ठीक तनाव आता था ठीक साइज रहता था लेकिन पिछले एक महीने में धिरे-धिरे करके उसमें शिकुड़न आ गई है और यह सब पिछले एक महीने में धिरे-धिरे करके हुआ है यानि एक तो अचानक से शिकुड़न आ जाती है ए इस समय भी उसका साइज छोटा हो जाता है और तनाव आने के बाद में जितना साइज पहले होता था उससे आधा रह जाता है तो इसे सिस्न की सिकुडन कहते हैं दोस्तों ये एक योन समझ्या है ये क्यों होती है इसका होना कितना गंभीर है और इसका इलाज हम कैसे करें इसी की विशे में आज काई वीडियो होने वाला है तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन करूंगा कि अगर चैनल को अभी तक आपने सस्क्राइब नहीं किया है तो आज इसे जरूर सस्क्राइब कर लें और उसके साथ साथ बैल का एकन जरूर दबाएं तो मैं इनको एक एक करके भी आपको समझाऊंगा दोस्तों इसमें सबसे पहला और सबसे बड़ा करण है प्रोस्टेट से जुड़ी हूई वी बीमारियां अगर आपको प्रोस्टेट से जुड़ी हुई बीमारियां लंबे समय से चल रही है यानि कि चिप-चिपा सा पदार् आपके prostate में infection है आपके prostate में सूजन है इस infection की वज़े से चिप-चिपासा पदार्थ हर समय निकलता रहता है दोस्तो एक तो होता है कि जब हमारे मन में कोई sexual थोट आया उस समय चिप-चिपासा पदार्थ निकलता है ये तो normal वाथ है लेकिन अगर हर समय इस प्रकार का चिप-चिपासा पदार्थ बहुत ज़्यादा मात्रा में निकलता रहता है तो ये हमारे prostate में infection होने की वज़ेशे होता है दोस्तो अगर ये बिमारी हमें लंबे समय तक चल जाए तो इस कारण हमारे पैनिस में shrinkage आ सकती है लिंक की student का दूसरा बड़ा करण है पैरोनी डिजीज दोस्तो इसमें होता क्या है आपके पैनिस के अंदर अनुरूनी चोट लग जाती है जैसे आप अपने साथी के साथ संबंद बना रहे हो उस समय आपके पैनिस के उपरी भाग में चोट लग जाती है जिससे वहाँ पर एक प्रकार की disease उत्पन होती है जिसको हम पैरोनी disease कहते हैं दोस्तो ये चोट किसी accident में भी लग सकती है या आपने साथी के साथ गलब तरीकी से अगर संबंद बना रहे हैं तो उस से में भी आपके शिस्न में चोट लग सकती है जिस कारण से उनका शिस्न तेड़ा हो सकता है जैसा कि आप इस चितर में देख रहे हैं पैनिस में बैं बढ़ती हुई उम्र बढ़ती हुए उम्र के साथ साथ हमारी नसों में खराबी आती है 90 फीस्दी लोगों को क्लोश्ट्रोल बढ़ जाता है और उनकी नसों के अंदर ब्लोकेज आ जाते हैं बढ़ती हुए उम्र के साथ साथ नसों के अंदर गंदगी खट्टा हो जाती ह कलोट्स बन जाते हैं और बलड सप्लाई उससे प्रभावित होती है और बलड सप्लाई प्रभावित होने से बलड सप्लाई कम होने से सिशन के अंदर सिकुडन आना एक आम बात है जो बढ़ती हुई उम्र के लोगों को अक्सर हो जाती है दोस्तो इसका चोथा जो कारण है वे है नियूरोलोजिकल यानि कि हमारे स्रीर में कुछ ऐसी तंत्रीकाई हैं ऐसा नर्वस सिस्टम है जो करंट पहुचाने का काम करता है यानि मस्तिस्क से जो मैसिज आता है वो हमारी रीड की अड़ी के माध्यम से तंत्रीकाई गई हुई जो हमारे स्रीणे को मैसिज भेजती है कि आपको इ करना है लेकिन जब इन तंत्रीकाऊं में चोट लग जाती है एकिसी एकसी यो कारणाती है वो अंदर की तरफ शिकुड जाता है दोस्तो इसका पांचवा कारण है मोटापा अगर आपको मोटापा है आपके पेट के चारो तरफ चर भी जमा हो गई है तो आपके पैन इसका सोकिट अंदर की तरफ गुश जाता है दोस्तों जितना हमारा सिसन बार होता है इतना ही हमारा सिसन अंदर भी होता है मोटा पे के कारण आसपास में जब फैट जमा हो जाता है तो उसके कारण सिसन का जो सोकिट है वो अंदर की तरफ से रख जाता है तो ये भी बड़ा कारण है सिसन में सिकड़ा नामी का दोस्तो इसका जो छटा कारण है वह है stress, अगर आप अपने जीवोंने बहुत ज़्यादा stress लेते हैं, चिंता लेते हैं, अवसाद में रहते हैं, डिप्रेशन में रहते हैं, तो इससे धीरे धीरे करके आपकी sexual life प्रभावित होती है, क्योंकि दोस्तो आदे से ज़्यादा ज आपको depression, आपको तनाव, चिंता, घवराट, इन सबसे दूर रहना होगा, अगर आपका काम ऐसा है कि उसमें बहुत ज़्यादा चिंता रहती है, बहुत ज़्यादा तनाव रहता है, तो इसकी वज़े से आपको योन समझ्चाएं आ सकती हैं, तो दोस्तो अपना काम इस त सिकुडन का बहुत अच्छा treatment है, अगर आपको ये समझ्चा आ रही है कि पिछले एक महीने में या पिछले एक सब्ता में देरे-देरे करके आपका सिसन सिकुड गया है, अंदर की तरफ गुस गया है, होम्योपैथि में इसके लिए बहुत अच्छी अच्छी दवाई आत दोस्तों मैंने आपको 6 कारण बताए, इन में से आपको कोई भी कारण है, तो उसकी अलग-अलग होम्योपैथिक दवाईया है, अगर आपको प्रोस्टेट से जुड़े ही बीमारियों के कारण ये समझ्चा है, उसकी अलग दवाई है, अगर आपको अंदुरुनी चोट क की दवाई अलग-अलग होती है, तो मेरा आपको यही सुजाव है कि आप डॉक्टर से कंसर्ट करके ही दवाईयों का चैन करें और उनको लेना शुरू करें, तो आपकी समझ्या हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी, दोस्तों फिर भी मैं आपको तीन ऐसी ओम्योपैथिकी द लेंगे, तो यह दवाई आपके सिसन के अंदर बलड सप्लाई को बढ़ाएगी और इसकी सिकुडन को हमेशा के लिए ठीक कर देगी, दोस्तों इसकी दूसरी दवाई है नूफर थर्टी, नूफर लूटियम थर्टी पोटैंची में इस्तमाल करेंगे, इसको चार-चार दिन में तीन बार लेने से सिसन के सिकुडन में ये दवाई बहुत ही अच्छा काम करती है, दोस्तों इसकी तीसरी दवाई है कैलकेरिया कार्ब थर्टी, ये दवाई मोटे लोगों में अगर मोटापी की वज़े से सिसन में सिकुडन आ गई है तो इसमें बहुत ही South के विना दौायाओं का इस्तिमाल ना करें क्योंकि डौक्ट्र आपके लक्षण मुष्णर आपके कारौनों को जानकर और यसक्षण को जानकर उसके अनुसार जो दौाइचेन आपके लिए करेंगे वह आपके लिए बेस्ट रहेगी तो करते हैं आप सभी दोस्तों का बहुत दिने वाद करता हूं आप मेरेुअ को देखते हो मेरे चैनल को पसंद करते हो इसलिए आपका बहुत बहुत दिनने वाद आप सभी को मेरा नमस्कार